तो अज़े संडे 11 और मैंने जो कल पोट्रेट बनाना स्टार्ट किया था उसको आज कंटिन्यू करूंगा यह कंप्लीट करना है और शाम को दो तीन एक फोटो शूट करना है मुझे किसी और का तो वो भी करना है आज आराउंड चार क्या सपस इसको आज कंप्लीट करके है जैसा आप देख सकते हो मैंने से आउट लाइन किया था कल और आज इसको प्रॉपर पूरा शेडिंग दूँगा कल मेरे साथ एक छोटा सा सीन हो गया यह आपको दिख रहा होगा यह चोटा सा डॉट तो एक्चली हुआ क्या यह मैं अपने सारे स्केल अगेरा पैंसिल अगेरा रख राधा और एकदम से हो जो मेरा स्केल है वो स्टील का था तो वो हाथ से छुट गया और सीधा उसका जो कॉर्णर होता है वो उसके ओपर गिर गया मैं फिर मैं बोला चलने एटलीस छोटा सा है महाँ पे हैर जो एफेक्ट आएगा हैर का शेड करूँगा तो उसको ट्राइ करूँगा मैं छूप जाए बड़ ऐसे अभी देखने में थोड़ा मेरे को लग रहा है यार क्यों की रहा मतलब पर ठीक है कोई नहीं कर दो आएगा है बज रहा है शाम के चार ममी का स्केज जो था वो रेडी हो गया है अभी उसमें कुछ नहीं करना है अभी शाम को अभी क्या सब लोग सो रहे कर पे अभी जब उठेंगे तब सब ममी को बुलाएंगे उनका रियक्शन रिकॉर्ड करेंगे उसके लिए बेट करिए अभी मैं अभी मैं यहां रहा है एक दोसके यहां पर जो एक छोटा सा फोटो शूट करना है उसका विया शूटिंग ओन टर्रेस और यहां से आप देखो यह पूरा एर्पोर्ट दिखता है यहां से मैं आपको दिखो यह देखो सब्सक्राइब करेंगे थैंक्स पर वाचिंग दिस व्लॉग गाइज अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करिए पॉर्श और लाइक करिए अगर आपको स्केच अच्छा लगा मतलब इस वीडियो में जो भी आपको अच्छा लगा उसकी लिए लाइक तो बनता है और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज कर दो और आई नो मतलब टूबी ऑउनेस्ट स्केच में थोड़ा बहुत डिफरेंस था बट और उनको तो अच्छा ही लगेगा ना उनको समझ रहे हो ना अगर आपको अच्छे लगी तो वीडियो लाइक करें चैनल को सब्स्रेब कर देशा इतना फास्ट की बोल रहो में पो पता नहीं चल रहा बट ठीक है कोई नहीं मिलते हैं नेक्स व्लोग में तब तक के लिए बाइट के लिए